आज हम दोस्तों बात करेंगे Money Plant के पौधे के बारे में। अभी नवंबर का महीना आ गया है और बहुत सारे इलाकों में ठंड ज़्यादा होने लगी है, जिसके कारण Money Plant के पौधे हैं, बहुत सारे हमारे व्यूअर्स हैं जिनको लगाना पसंद है पर उनके सर्दियों में पौधे मर जाते हैं। उनके लिए आज हम वीडियो में बात करेंगे कि आप इनको कैसे बचा सकते हो और हरा भरा कैसे कर सकते हो। ये दोस्तों आज नवंबर 10 की मैं वीडियो बना रहा हूँ और आप देख सकते हो मेरा जो Money Plant का पौधा है कितना ज़्यादा हेल्दी है और इसमें कितने अच्छे जो हरे पत्ते आ रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको मैं ये बताना चाहूँगा, अगर आपके पास कोई भी पौधा है Money Plant का, चाहे छोटा है चाहे बड़ा है, उसको पूरा इंडोर शिफ्ट मत कीजिए, क्योंकि अभी बहुत सारे हमारे व्यूअर्स हैं उनको लगेगा कि इसको ठंड से बचाने के लिए हम अंदर कमरे में रख देते हैं, पर पूरे जैसे आप कह सकते हैं अंधेरे में या फिर जहाँ पे बिल्कुल भी सनलाइट ना आती हो वैसी जगह पे ये अच्छे से नहीं टिक पाएगा और आपको 10 दिन बाद पता चलेगा इसकी जो ब्रांचेज़ हैं नीचे से काली होना शुरू हो जाएगी, ऊपर ऊपर से आपका पौधा हरा लगेगा, पर उसके बाद पौधे के जो पत्ते हैं वो पीले पड़ने शुरू हो जाएंगे। इसलिए पहली बात आती है कभी भी इसको फुली इंडोर ना रखें और कहाँ पे रखना है वो मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। और दूसरा दोस्तों हमारे पास क्या होता है कि हमारा Money Plant है, हम चाहते हैं कि उससे आगे से आगे प्लांट्स बनते रहें। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि आप इसकी प्रोपेगेशन भी बंद कर दीजिए, क्योंकि अभी इसका जो डॉर्मेंसी पीरियड चल रहा है, अगर आप प्रोपेगेशन करोगे भी पौधा तो आपका अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा, ऊपर से जो कटिंग्स लगाओगे वो भी सभी गल जाएंगी, उसमें भी जड़ें आने की चांसेस बहुत ज़्यादा कम रहेंगे, क्योंकि इसका जो ग्रोइंग सीज़न है वो मार्च से लेकर सितंबर या अक्टूबर तक रहता है, नवंबर से फरवरी एंड तक ये अच्छे से ग्रो नहीं हो पाता है, इसीलिए। और दोस्तों इसके साथ ही मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा, अगर आप वाटर देना चाहते हो, जैसे पानी देना चाहते हो Money Plant के पौधे को, हम चाहते हैं कि हमारा पौधा मॉइस्ट रहे, पर मॉइस्ट होने के साथ साथ आपको ये देखना चाहिए कि आपके पौधे की जो सॉइल है वो कैसी है। आपका जो पौधा है काफ़ी बार ऊपर से लगता है कि सॉइल बहुत ज़्यादा सूखी पड़ी है, हम दोबारा से उतना ही पानी डाल देते हैं। काफ़ी बार ड्रेनेज होल अच्छे पॉट के ना होने के कारण वो बीच में ही रुका रहता है, जो एक कारण होता है कि आपका पौधा है सर्दियों में मर जाता है। अगर मैं आपको बताऊँ कंपैरिजन करके, हम जब मार्च से लेकर सितंबर में Money Plant को पौधे को पानी देते हैं, ये दो दिन में आप कह सकते हैं एक बार पानी लेता है। अगर हम अभी की बात करें, इसको आप हफ्ते में एक बार देखें, क्योंकि हफ्ते में एक बार अगर आप पानी देंगे देखकर, उसके साथ आपके पौधे में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और आपके पौधे की जो रूट्स हैं वो ज़्यादा रॉट नहीं करेंगी, क्योंकि ओवर वाटरिंग के साथ रॉटिंग की प्रॉब्लम हमेशा Money Plant में देखी जाती है। और साथ में दोस्तों इसके जो अगर पत्ते ही येलो होने शुरू हो जाए तो समझ जाइए कि आपके पौधे में पानी की बहुत ज़्यादा जो मात्रा रहती है, इसके कारण इसको पानी में थोड़ा सा इसका शॉर्टेज करें और जिसके साथ आपका पौधा है बहुत ज़्यादा हरा भरा रहेगा। और हमारा दोस्तों जो अगला पॉइंट है वो है हमारा पॉइंट कि हमें इसको ओपन लोकेशन में भी नहीं रखना है। आप कहोगे अगर हमें इंडोर नहीं रखना है, ओपन लोकेशन में भी बिल्कुल नहीं रखना है, तो हम कहाँ पे रखें? जो ओपन लोकेशन होती है दोस्तों, मतलब उसके जो सराउंडिंग में कोई भी पौधा नहीं होता, सिर्फ यही पौधा पड़ा हो उस जगह पे दोस्तों इसको कोरा, जब ठंडों में जो हमारे रात को कोरा पड़ता है वो हमारे पौधे के जो पत्ते हैं वो पीले कर सकता है और काफ़ी बार आपके पौधे के जो पत्ते हैं सभी झड़ जाते हैं, सिर्फ डंडी बच जाती है जो बहुत जो मुश्किल से आगे जाके ग्रो हो पाती है। इसलिए इसको रखेंगे कहाँ पे? अगर आपके पास बहुत सारे पौधे हैं उसका आप ग्रुप बना सकते हैं और उसके बीच में आप इस पौधे को रख सकते हैं, क्योंकि ये दोस्तों जो एक पौधा है ये इसको नमी बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आपने देखा होगा जब दो चार दिन लगातार बारिश हो जाती है Money Plant बहुत तेज़ी से बढ़ना शुरू कर देता है। यही कारण है कि इसको नमी पसंद है। इसीलिए आप पौधे जहाँ पे ग्रुप में हैं या फिर किसी पौधे की शेड में आप रख सकते हो जहाँ पे इसको रात को जो कोरा पड़ता है वो भी नहीं इसके ऊपर पड़ेगा और साथ में जो आपका पौधा है उसके पत्ते भी पीले नहीं होंगे और इसको जितनी नमी चाहिए वो भी मिलती रहेगी और आपके पौधे में कोई भी ऐसी प्रॉब्लम रॉटिंग की या पौधे में जो पत्ते झड़ने की नहीं आएगी। इसलिए आप ये भी चीज़ ध्यान में रख सकते हैं। और साथ में अगर दोस्तों आप एक चीज़ और भी कर सकते हैं इसमें नमी मेंटेन करने के लिए, जो ताज़ा पानी होता है, ऐसा नहीं है कि आपको जैसे रात में जो हमारा सभी टैंकी का पानी बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है आपको वो पानी इसके ऊपर स्प्रिंकल नहीं करना, स्प्रे नहीं करना। आपने जो ताज़ा पानी जो होता है, नॉर्मल फ्रेश वाटर होता है, उसको आप अपने पौधों की फॉइलेज के ऊपर दो दिन में एक बार स्प्रे कर सकते हो, जिसके साथ पौधा एक्टिव रहेगा और इसमें थोड़ी बहुत ग्रोथ आपको दिखती रहेगी। इसके साथ हमारा जो पौधा है उसमें कोई भी प्रॉब्लम या ऐसे कोई कीड़े पतंगे भी नहीं आएंगे। जैसे आप इस पौधे में देख सकते हो कर्लिंग का इशू था, पर जब का मैंने इसके ऊपर पानी स्प्रे करना शुरू किया विदाउट एनी इंसेक्टिसाइड ये बहुत अच्छे से ग्रो होने लग गया है। ऐसे ही दोस्तों आपका Money Plant है वो भी बहुत अच्छे से ग्रो होना चालू कर देगा। अभी हम अगर दोस्तों बात करें फर्टिलाइज़र की, जैसे मैंने आपको बताया है इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा कम हो जाती है कंपैरेटिवली समर के सर्दियों में, और इसके लिए आप इसको फर्टिलाइज़र अगर नहीं भी देते हैं तब भी ये चलेगा। पर अगर आप देना चाहते हो तो आप एक महीने में क्या कर सकते हो, सात से आठ दाने जो हमारे पास DAP होती है, डायमोनियम फॉस्फेट, जो इसकी रूट ग्रोथ रूट एक्शन में काम करती है, जब इसकी जड़ें हैं वो अच्छे से बढ़ेंगी तो नॉर्मली आपका पौधा भी बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा और इसमें आपको बहुत कम बीमारियाँ देखने को मिलेंगी। इसलिए आप DAP के चार या पाँच ग्रैनुअल्स, अगर आपका पॉट थोड़ा सा बड़ा है, प्लांट थोड़ा सा दो ढाई साल के ऊपर का है, तो आप इसमें आठ से दस ग्रैनुअल्स भी डाल सकते हैं। और साथ में काफ़ी बार क्या हम करते हैं, काफ़ी बार हम ऊपर से सभी को जो ग्रैनुअल्स हैं गिरा देते हैं, जिसके कारण क्या होता है काफ़ी बार पत्तों के ऊपर भी जो ग्रैनुअल्स हैं DAP के रह जाते हैं। पर ये दोस्तों आपको बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप किसी DAP के ग्रैनुअल्स किसी भी पौधे की फॉलिज पे रहते हैं, ये पत्ते को पूरी तरह से जला देता है, बिल्कुल भी पौधे को अच्छे से बढ़ने नहीं देता। इसलिए फर्टिलाइज़र को कभी भी किसी पौधे की फॉलिज पे ना रहने दें। जो आपके पास ग्रैनुअल फर्टिलाइज़र होता है वो कहीं ना कहीं आपके पौधे के पत्ते हैं उसमें छेद भी कर सकता है या फिर उसको जला भी सकता है।
और इसी के साथ दोस्तों I hope आपको सभी जो चीज़ें हैं क्लियर हो गई होंगी। मेरे हिसाब से ये चीज़ें थी जो आपको बतानी ज़रूरी थी, जिसके साथ आपका जो फर्टिल जो Money Plant है इसको बहुत अच्छे से आप सेव कर सकते हैं, बचा सकते हैं और केयर भी कर सकते हैं। कोई भी और फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं रहती है। इसके अलावा अगर आप इंडोर प्लांट्स के बारे में, एग्लोनेमास के बारे में जानना चाहते हो, इनको कैसे हम बचाएँ, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। So please please like and share this video and please please subscribe my YouTube channel. Also click the bell icon to get regular.